हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का science fighter classes के इस डिजिटल लर्निंग प्लेटफॉर्म पर। जैसा कि आपको विदित है, हम cell के बारे में यानी कि कोशिका के बारे में पढ़ रहे थे और कुछ फैक्ट्स हमने कल की क्लास में कोशिका के बारे में पढ़े थे, जिसके अंतर्गत कल कोशिका के बारे में जो कुछ भी हमने पढ़ा उसका जल्दी सी एक बार ब्रीफ रिवीजन करते हैं। हमने पढ़ा था कि कोशिका जीवों के शरीर की सबसे छोटी संरचनात्मक एवं कार्यात्मक इकाई होती है। कैसी इकाई होती है? संरचनात्मक एवं कार्यात्मक इकाई कहा जाता है। किसे कहा जाता है? कोशिका को। क्यों कहते हैं? क्योंकि जीवों के शरीर की जो संरचना है वो किसकी वजह से होती है? कोशिका की वजह से। और जीवों के शरीर के जो कार्य होते हैं वो किसकी वजह से संपन्न हो पाते हैं? कोशिका की वजह से संपन्न हो पाते हैं। इसलिए कोशिका को जीवों के शरीर की सबसे छोटी संरचनात्मक एवं कार्यात्मक इकाई कहा जाता है। उसके बाद हमने पढ़ा कि कोशिका की जो खोज है वो सबसे पहले किसके द्वारा की जाती है? रॉबर्ट हुक के द्वारा। आप साथ-साथ यहाँ से नोट कर सकते हैं, कोशिका की खोज सबसे पहले किसने की? रॉबर्ट हुक ने की थी। कब की थी? सोलह सौ पैंसठ ईस्वी में। लेकिन याद रखें, ये जो कोशिका रॉबर्ट हुक के द्वारा खोजी गई वो कोशिका कैसी थी? मृत कोशिका थी। तो जीवित कोशिका की खोज किसके द्वारा की जाती है? आगे चल करके सोलह सौ चौहत्तर ईस्वी में एंटोनी वॉन ल्यूवेनहोक, वैज्ञानिक का नाम क्या है? एंटोनी वॉन ल्यूवेनहोक के द्वारा जीवित कोशिका को खोजा जाता है। और याद रखें, ल्यूवेनहोक के द्वारा सबसे पहले जीवाणु की भी खोज की गई थी, इसलिए इसको जीवाणु विज्ञान का पिता भी कहा जाता है। जीवाणु विज्ञान का पिता किसे कहा जाता है? एंटोनी वॉन ल्यूवेनहोक को। इसके अलावा हम बात करें सबसे बड़ी कोशिका की, तो आप साथ-साथ यहाँ से नोट कर सकते हैं सबसे बड़ी कोशिका किसकी होती है? सबसे बड़ी कोशिका होती है शुतुरमुर्ग का अंडा। वेरी इंपॉर्टेंट, शुतुरमुर्ग का अंडा सबसे बड़ी कोशिका होती है। और सबसे छोटी कोशिका की बात करें तो सबसे छोटी कोशिका किसकी होती है? माइकोप्लाज्मा। माइक्रोप्लाज्मा जो कि एक जीवाणु है, माइक्रोप्लाज्मा की कोशिका सबसे छोटी होती है। सबसे लंबी कोशिका की हम बात करें तो सबसे लंबी कोशिका किसकी होती है? तंत्रिका कोशिका, जिसको हम न्यूरॉन कहते हैं, तंत्रिका कोशिका क्या कहते हैं इसे? न्यूरॉन कहते हैं। और तंत्रिका तंत्र का अध्ययन क्या कहलाता है? न्यूरोलॉजी। तंत्रिका तंत्र का अध्ययन क्या कहलाता है? न्यूरोलॉजी कहलाता है। इसके अलावा आप यहाँ से नोट कर सकते हैं मानव शरीर की सबसे छोटी कोशिका, मानव शरीर की सबसे छोटी कोशिका जो है वो किसे कहा जाता है? शुक्राणु की कोशिका। शुक्राणु की कोशिका मानव शरीर की सबसे छोटी कोशिका होती है। आगे आप नोट करें कोशिका का जो अध्ययन है वो क्या कहलाता है? कोशिका का अध्ययन कहलाता है साइटोलॉजी। कोशिका का अध्ययन क्या कहलाता है? साइटोलॉजी। और साइटोलॉजी के पिता किसे कहा, कहा जाता है? साइटोलॉजी के पिता किसे कहा जाता है? रॉबर्ट हुक को कहा जाता है। वेरी इंपॉर्टेंट, किसे कहा जाता है? रॉबर्ट हुक को। इसके अलावा हमने पढ़ा कोशिका सिद्धांत। तो देखिए कोशिका सिद्धांत क्या है और ये किसके द्वारा दिया गया? तो कोशिका सिद्धांत किसके द्वारा दिया जाता है? दो वैज्ञानिक आप यहाँ से नोट कर सकते हैं, एक है स्लाइडेन और दूसरा है स्वान। स्लाइडेन और स्वान के द्वारा सबसे पहले कोशिका सिद्धांत दिया जाता है। और कोशिका सिद्धांत की मुख्य बातें क्या थी कि प्रत्येक जीव का शरीर एक या अनेक कोशिकाओं से बना होता है। प्रत्येक जीव की उत्पत्ति एक कोशिका से होती है, लेकिन अपवाद स्वरूप यहाँ पे देखा गया वायरस जो होते हैं वो कोशिका सिद्धांत के क्या होते हैं? अपवाद होते हैं। वेरी इंपॉर्टेंट, काफ़ी बार एग्जाम में पूछा गया है वायरस और इसके अलावा आरबीसी। वायरस और आरबीसी जो हैं वो कोशिका सिद्धांत के अपवाद होते हैं। ये सभी बातें हम पीछे की क्लास में डिस्कस कर चुके हैं। आगे हम पढ़ेंगे कोशिका के भाग। तो देखिए कोशिका के मुख्य रूप से कितने भाग होते हैं, आप यहाँ से साथ-साथ नोट कर सकते हैं कोशिका के भाग। तो मुख्यतः कोशिका के कितने भाग होते हैं? तीन भाग होते हैं। कितने भाग होते हैं? तीन भाग होते हैं। पहला आप यहाँ से नोट कर सकते हैं कोशिका झिल्ली और कोशिका भित्ति, कोशिका झिल्ली और दूसरा कोशिका भित्ति। दूसरा जो है वो आप यहाँ से नोट करें कोशिका द्रव्य, कोशिका द्रव्य और केंद्रक द्रव्य, कोशिका द्रव्य जिसको हम साइटोप्लाज्म कहते हैं, और तीसरा आप यहाँ से नोट कर सकते हैं केंद्रक। तो इस प्रकार से कोशिका के मुख्य रूप से कितने भाग होते हैं? तीन भाग होते हैं, कोशिका झिल्ली या फिर कोशिका भित्ति, कोशिका द्रव्य या फिर केंद्रक द्रव्य, और तीसरा है आपका केंद्रक। इन सभी को हम डिटेल से पढ़ने वाले हैं। इसको थोड़ा सा हम कोशिका की स्ट्रक्चर से समझते हैं। ये एक जंतु कोशिका का डायग्राम है जो आप अपनी स्क्रीन पर देख पा रहे हो। कोशिका का जो बाहरी आवरण होता है वो क्या कहलाता है? कोशिका झिल्ली कहलाता है। लेकिन जो पादप कोशिका होती है उसमें कोशिका झिल्ली के अतिरिक्त एक आवरण और पाया जाता है, जिसको हम क्या कहेंगे? कोशिका भित्ति कहेंगे। और कोशिका झिल्ली के अंदर एक लिक्विड फील होता है, एक फ्लूइड फील होता है, जिसको हम क्या कहेंगे? कोशिका द्रव्य या फिर साइटोप्लाज्म। क्या कहा जाता है इसे? कोशिका द्रव्य कहा जाता है। आगे हम बात करें केंद्रक की, तो जो आप अपने डायग्राम में देख पा रहे हो ये स्ट्रक्चर जो है वो किसकी है? केंद्रक की है। और केंद्रक में एक फ्लूइड फील होता है जिसे हम कहते हैं न्यूक्लियोप्लाज्म या फिर केंद्रक द्रव्य। तो इन सभी को हम डिटेल से स्टडी करने वाले हैं। कोशिका के मुख्य रूप से तीन भाग हमने पढ़े, कोशिका झिल्ली, कोशिका द्रव्य और तीसरा है आपका केंद्रक। सबसे पहले हम पढ़ेंगे कोशिका भित्ति। तो आप यहाँ से नोट कर सकते हैं कोशिका भित्ति। कोशिका भित्ति जो है वो किस में पाई जाती है? तो देखिए कोशिका भित्ति जो है वो किस में पाई जाती है? पादप कोशिका में पाई जाती है। किस में पाई जाती है? पादप कोशिका में। और याद रखें ये जंतु कोशिका में क्या होती है? अनुपस्थित होती है। जंतु कोशिका में कोशिका भित्ति नहीं पाई जाती, तो ये किस में अनुपस्थित होती है? आप यहाँ से नोट कर सकते हैं, जंतु कोशिका में क्या होती है? अनुपस्थित होती है। तो उपस्थित किस में होती है उनको भी आप यहाँ से नोट कर सकते हैं। कोशिका भित्ति किस में पाई जाती है? पादप की कोशिका में, इसके अलावा जीवाणु की कोशिका में, और इसके अलावा जो फंजाई होते हैं, कवक होते हैं, इन सभी में कोशिका भित्ति पाई जाती है। आगे हम बात करें कि कोशिका भित्ति जो है वो किसकी बनी होती है, इसके संगठन की बात करें तो या तो कोशिका भित्ति किसकी बनी होगी? सेलुलोज की बनी होगी, काफ़ी बार एग्जाम में पूछा जाता है, या फिर किसकी बनी होगी? हेमी सेलुलोज की बनी होगी, या फिर किसकी बनी होगी? हेमी सेलुलोज की बनी होगी। इसके अलावा किसकी बनी हो सकती है? काइटिन की, काइटिन, काइटिन के अलावा लिग्निन, लिग्निन, इसके अलावा पेक्टिन। तो याद रखें कोशिका भित्ति किसकी बनी होती है? या तो किसकी बनी होगी? पेक्टिन, या फिर लिग्निन, या फिर काइटिन, या फिर सेलुलोज, या फिर हेमी सेलुलोज की बनी होती है। आगे हम बात करें कि पादपों की जो कोशिका भित्ति होती है, पादपों की जो कोशिका भित्ति होती है वो किसकी बनी होती है? सेलुलोज की बनी होती है। पादपों की कोशिका भित्ति किसकी बनी होती है? सेलुलोज की। जबकि कवक जो होते हैं इनकी कोशिका भित्ति किसकी बनी होती है? काइटिन की बनी होती है। आप साथ साथ यहाँ से नोट कर सकते हैं, एग्जाम के लिए काफ़ी इम्पोर्टेंट आपके लिए रहने वाले हैं। जीवाणु की हम बात करें तो जीवाणु की कोशिका भित्ति किसकी बनी होती है? पेप्टिडोग्लाइकेन। किसकी बनी होती है? पेप्टिडोग्लाइकेन की बनी होती है। किसकी कोशिका भित्ति? जीवाणु की कोशिका भित्ति। कोशिका भित्ति के कार्य की हम बात करें तो ये कोशिका के अंदर मृत भाग होता है। कोशिका भित्ति जो है वो कोशिका का कैसा भाग होता है? मृत भाग होता है, जो कि कोशिका को एक सुरक्षात्मक आवरण प्रदान करता है। इसके अलावा यदि हम पादप कोशिका में कोशिका की बात करें तो पादप कोशिका में ये कोशिका को दृढ़ता प्रदान करती है। इसके अलावा कोशिका को सूखने से बचाती है। आगे हम पढ़ेंगे कोशिका झिल्ली। तो दो नंबर पे आप यहाँ पे नोट कर सकते हैं कोशिका झिल्ली, cell मेम्ब्रेन, कोशिका झिल्ली। कोशिका झिल्ली की हम बात करें तो कोशिका झिल्ली किसमें उपस्थित होती है? तो आप यहाँ से नोट कर सकते हैं कोशिका झिल्ली पादप और जंतु दोनों की कोशिकाओं में उपस्थित होती है। पादप और जंतु दो जंतु कोशिका दोनों में पाई जाती है कोशिका झिल्ली। और इसकी संरचना, इसके संगठन की हम बात करें, कोशिका झिल्ली किसकी बनी होती है तो आप लिख सकते हैं यहाँ पे प्रोटीन और वसा, प्रोटीन और लिपिड की बनी होती है। किसकी बनी होती है? प्रोटीन और लिपिड की। इसके कार्य की हम बात करें तो इसका मुख्य कार्य होता है कोशिका को स्ट्रक्चर प्रदान करना, संरचना प्रदान करना या फिर जैविक आवरण प्रदान करना। इसके अलावा बहुत ही शानदार बात है कि कोशिका झिल्ली जो होती है वो अर्धपारगम्य झिल्ली होती है। कैसी होती है? अर्धपारगम्य, या फिर मैं कह सकता हूँ कि चयनित अर्धपारगम्य झिल्ली कहा जाता है। इसे क्या कहा जाता है? चयनित अर्धपारगम्य झिल्ली। क्यों कहा जाता है? क्योंकि कुछ सिलेक्टिव, कुछ चयनित पदार्थों को ही ये कोशिका के अंदर आने देती है और चयनित पदार्थों को ही कोशिका के बाहर जाने देती है, इसलिए इसको क्या कहा जाता है? अर्धपारगम्य झिल्ली कहा जाता है। आप यहाँ से नोट कर सकते हैं, कोशिका भित्ति को अर्धपारगम्य नहीं कहा जाता, कोशिका झिल्ली को क्या कहा जाता है? चयनित अर्धपारगम्य झिल्ली कहा जाता है। आगे हम पढ़ेंगे कोशिका झिल्ली की संरचना के कुछ सिद्धांत दिए गए वैज्ञानिकों के द्वारा, तो आप यहाँ से उनको नोट कर सकते हैं। कोशिका झिल्ली की संरचना के सिद्धांत, और वो कौन-कौन से सिद्धांत हैं उनको हम यहाँ पे डिटेल से पढ़ेंगे।
कोशिका झिल्ली की संरचना के सिद्धांत, वेरी इंपॉर्टेंट, जो एग्जाम की दृष्टि से आपके लिए काफ़ी इम्पोर्टेंट हो सकते हैं, कोशिका झिल्ली की संरचना के सिद्धांत। और पहला आप यहाँ से नोट कर सकते हैं लिपोइडल सिद्धांत, वेरी इंपॉर्टेंट। कौन सा सिद्धांत? लिपोइडल सिद्धांत। और ये लिपोइडल सिद्धांत जो है वो किस वैज्ञानिक के द्वारा दिया जाता है? तो आप यहाँ से नोट करें ओवरटन। और इस सिद्धांत के अनुसार ओवरटन ने ये बताया कि कोशिका झिल्ली जो है वो किसकी बनी होती है? लिपिड की बनी होती है। दूसरा जो है कोशिका झिल्ली की संरचना का सिद्धांत, वो है आपका इकाई कला सिद्धांत। कौन सा है? इकाई कला सिद्धांत। और ये किसके द्वारा दिया जाता है? रॉबर्टसन के द्वारा। किसके द्वारा दिया गया? रॉबर्टसन के द्वारा। आप साथ साथ यहाँ से नोट कर सकते हैं रॉबर्टसन के द्वारा कौन सा सिद्धांत दिया गया? इकाई कला सिद्धांत। तीसरा हम बात करें तो तीसरा आप यहाँ से नोट कर सकते हैं सैंडविच मॉडल। सैंडविच मॉडल, और ये सैंडविच मॉडल जो है वो किसके द्वारा दिया जाता है? वेरी इंपॉर्टेंट, काफ़ी बार एग्जाम में पूछा गया है सैंडविच मॉडल। डेविसन और डेनियल, डेविसन और डेनियल ने सैंडविच मॉडल दिया और ये बताया कि कोशिका झिल्ली की जो संरचना है वो किसके जैसी होती है? सैंडविच के जैसी होती है। आगे हम बात करें तो कोशिका झिल्ली की संरचना का जो चौथा सिद्धांत है वो है आपका तरल मोज़ेक मॉडल। तरल मोज़ेक मॉडल। और ये तरल मोज़ेक मॉडल जो है वो किसके द्वारा दिया गया? सिंगर और निकोलसन। सिंगर और निकोलसन किसके द्वारा दिया जाता है? सिंगर और निकोलसन के द्वारा कोशिका झिल्ली की संरचना का कौन सा सिद्धांत, कौन सा मॉडल दिया गया? तो तरल मोज़ेक मॉडल। इसके अलावा कुछ क्वेश्चंस के बारे में हम डिस्कस करने वाले हैं और पहला क्वेश्चन आपके सामने है आपकी स्क्रीन पर। आपको पूछा गया है कि मृत कोशिका की खोज जो है वो किसके द्वारा की जाती है। ऑप्शन आपको दिए गए हैं Leeuwenhoek, Robert Brown, Robert Hooke और कैमिलो गोल्जी। दोस्तों मृत कोशिका की खोज या फिर यदि आपको पूछा जाए कि कोशिका की खोज सबसे पहले किसके द्वारा की गई तो आपका आंसर क्या होगा? Robert Hooke. इस प्रकार से आप याद रखें कि कोशिका की खोज जो है वो सबसे पहले रॉबर्ट हुक ने की थी सोलह सौ पैंसठ ईस्वी में। और ये कैसी कोशिका थी? मृत कोशिका थी। इसके अलावा बात करें हम रॉबर्ट ब्राउन की, तो रॉबर्ट ब्राउन ने किसकी खोज की थी? केंद्रक की। केंद्रक की खोज जो है वो किसके द्वारा की जाती है? रॉबर्ट ब्राउन के द्वारा। और एंटोनी वॉन ल्यूवेनहोक ने सबसे पहले जीवित खोज कोशिका को खोजा था।
जीवित कोशिका की खोज जो है वो किसके द्वारा की जाती है? एंटोनी वॉन ल्यूवेनहॉक के द्वारा। और कब की जाती है? सोलह सौ चौहत्तर ईस्वी में। इसके अलावा कैमिलो गोल्जी की बात करें तो कैमिलो गोल्जी ने किसकी खोज की थी? गोल्जी काय। गोल्जी काय की जो खोज है वो किसके द्वारा की गई? कैमिलो गोल्जी के द्वारा। इस प्रकार से इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन आपके सामने आपकी स्क्रीन पर, रॉबर्ट ब्राउन ने केंद्रक की खोज किस में की थी? रॉबर्ट ब्राउन ने केंद्रक को खोजा सबसे पहले, लेकिन उसकी खोज जो है वो किसके किसके अंदर की जाती है ये आपको पूछा गया है। ऑप्शन आपको दिया गया है आर्किड की जड़ों में, डहेलिया की जड़ों में, पाइनस की पत्तियों में और साइकस की पत्तियों में। दोस्तों रॉबर्ट ब्राउन के द्वारा केंद्रक की खोज किस में की जाती है? आर्किड की जड़ों में। इसके अलावा आप यहाँ से नोट कर सकते हैं केंद्रक जो होता है उसको कोशिका का मस्तिष्क कहा जाता है। कोशिका का मस्तिष्क जो है वो किसे कहा जाता है? केंद्रक को कहा जाता है। इसके अलावा कोशिका का जो नियंत्रक है, कोशिका का नियंत्रक किसे कहा जाता है? मस्तिष्क या फिर नियंत्रक या फिर इसका निर्देशक किसे कहा जाता है? केंद्रक को कहा जाता है। और याद रखें केंद्रक के चारों ओर दोहरी झिल्ली पाई जाती है, दोहरी झिल्ली डबल मेम्ब्रेन पाई जाती है केंद्रक के चारों ओर। और इसमें जितने भी आनुवांशिक पदार्थ होते हैं जैसे कि डीएनए है, इसके अलावा आरएनए है, राइबोज न्यूक्लिक एसिड, और इसके अलावा गुणसूत्र, ये सभी किसमें पाए जाते हैं? केंद्रक में पाए जाते हैं। लेकिन याद रखें डीएनए की कुछ मात्रा केंद्रक के अलावा जिस कोशिकांग में पाई जाती है वो कोशिकांग कौन सा होगा? माइटोकॉन्ड्रिया। क्या होगा? माइटोकॉन्ड्रिया और हरित लवक, ये दो कोशिकांग ऐसे हैं जिनमें डीएनए की कुछ मात्रा पाई जाती है। इस प्रकार से इस क्वेश्चन का राइट आंसर होता है ऑप्शन नंबर ए। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन आपके सामने आपकी स्क्रीन पर, फ्लूइड मोज़ेक मॉडल किसने दिया था? तरल मोज़ेक मॉडल जो है वो किसके द्वारा दिया जाता है? तो अभी हमने डिस्कस किया फ्लूइड मोज़ेक मॉडल किसके द्वारा दिया गया, सिंगर और निकोलसन के द्वारा दिया जाता है। इसके अलावा हम बात करें वाटसन और क्रिक की, तो वाटसन और क्रिक ने डीएनए की संरचना दी थी। किसकी संरचना? डीएनए की संरचना। डीएनए का जो द्विकुंडलित मॉडल है वो किसके द्वारा दिया जाता है? वाटसन और क्रिक के द्वारा। और याद रखें ये कब दिया गया? उन्नीस सौ तिरपन ईस्वी में दिया गया था। इसके अलावा बात करें स्लाइडेन और स्वान की, तो स्लाइडेन और स्वान ने कोशिका सिद्धांत दिया था। कोशिका सिद्धांत किसके द्वारा दिया जाता है? स्लाइडेन और स्वान के द्वारा। जबकि फंक और हॉपकिंस जो हैं, इन्होंने विटामिन की खोज की थी। विटामिन की खोज किसके द्वारा की जाती है? फंक और हॉपकिंस के द्वारा। इस प्रकार से इस क्वेश्चन का राइट आंसर होता है ऑप्शन नंबर ए, सिंगर और निकोलसन। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन आपके सामने आपकी स्क्रीन पर, हरित लवक में पाया जाता है। हरित लवक में क्या पाया जाता है ये आपको पूछा गया है। ऑप्शन आपको दिए गए हैं राइबोसोम, थाइलेक्वाइड, क्वांटासोम और उपयुक्त सभी। दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, उपयुक्त सभी। ये सभी हरित लवक में पाए जाते हैं। दोस्तों हरित लवक में सत्तर एस प्रकार का राइबोसोम पाया जाता है, याद रखें सत्तर एस प्रकार का राइबोसोम। जबकि थाइलेकोइड और क्वांटोसोम, थाइलेकोइड और क्वांटोसोम ऊर्जा की इकाइयाँ होती हैं जो ऊर्जा को ग्रहण करती हैं, या फिर मैं कह सकता हूँ कि प्रकाश ऊर्जा को ग्रहण करती हैं। हरित लवक की संरचना की हम बात करें तो यहाँ पे देखिए हरित लवक जो है एक ऐसा कोशिकांग होता है जिसमें दोहरी झिल्ली पाई जाती है, डबल मेम्ब्रेन पाई जाती है। याद रखें हरित लवक में दोहरी झिल्ली पाई जाती है और इस झिल्ली के अंदर एक द्रव भरा होता है और इस द्रव को हम क्या कहेंगे, आप यहाँ से नोट कर सकते हैं। इस द्रव को क्या कहते हैं, ये जो आप रेड कलर का पिंक कलर का देख पा रहे हो ये लिक्विड है, द्रव है। और इस द्रव को क्या कहा जाता है, इस द्रव को कहा जाता है स्ट्रोमा। क्या कहेंगे, स्ट्रोमा। इस द्रव को क्या कहा जाता है, स्ट्रोमा। और इस स्ट्रोमा के अंदर आपको बहुत सारी सिक्के के ढेर जैसी संरचनाएं नजर आएंगी। कुछ इस प्रकार की सिक्के के ढेर के समान संरचनाएं होती हैं इसके अंदर। जब आप इसकी संरचना देखते हैं तो आपको इसमें सिक्के के ढेर के समान संरचनाएं नजर आती हैं, जिनको हम क्या कहते हैं, ग्रेनम कहते हैं। इन संरचनाओं को क्या कहेंगे, ग्रेनम। ये संरचनाएं क्या कहलाती हैं, ग्रेनम कहलाती हैं। और इस ग्रेनम को आपस में जोड़ने वाली एक संरचना होती है जिसको हम कहेंगे इंटरग्रेनम। इन संरचनाओं को जो ग्रेनम को आपस में जोड़ती है, इन संरचनाओं को हम क्या कहते हैं, इंटरग्रेनम कहते हैं। और इनके ऊपर, ग्रेनम के ऊपर बहुत सारी डॉट डॉट जैसी संरचनाएं आपको दिखाई देती हैं। जब इसकी संरचना को आप देखते हैं तो बहुत सारी डॉट डॉट जैसी संरचनाएं आपको दिखाई देती हैं, जिनको क्या कहते हैं, क्वांटासोम कहते हैं। और इस एक सिक्के को क्या कहा जाता है, थाइलेकॉइड कहा जाता है। तो इस तरह की संरचना होती है हरित लवक की।
और आप सभी जानते हैं कि हरित लवक पौधे के लिए भोजन बनाने का काम करता है, इसलिए इसे पादप कोशिका का रसोई घर कहा जाता है। पादप कोशिका का रसोई घर किसे कहा जाता है? हरित लवक को कहा जाता है। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन आपके सामने आपकी स्क्रीन पर, सत्तर एस राइबोसोम की दो उप इकाइयाँ कौन सी हैं? ऑप्शन आपको दिए गए हैं। दोस्तों, एक होता है सत्तर एस राइबोसोम और एक होता है अस्सी एस राइबोसोम। यदि सत्तर एस राइबोसोम की हम बात करें तो इसकी दो उप इकाइयाँ सत्तर एस प्लस सॉरी तीस एस प्लस पचास एस। और यदि अस्सी एस की उप इकाइयों की हम बात करें तो आप यहाँ से नोट कर सकते हैं चालीस एस प्लस साठ एस, ये इसकी दो उप इकाइयाँ हैं। तो इस प्रकार से इस क्वेश्चन का राइट आंसर होता है ऑप्शन नंबर ए, तीस एस प्लस पचास एस। इसके अलावा हम बात करें सत्तर एस राइबोसोम की, तो देखिए सत्तर एस राइबोसोम किसमें पाया जाता है, तो आप यहाँ से नोट कर सकते हैं माइटोकॉन्ड्रिया में। किसमें पाया जाता है? माइटोकॉन्ड्रिया में। इसके अलावा हरित लवक में, इसके अलावा किसमें पाया जाता है? हरित लवक में। और याद रखें हरित लवक जिसको पर्णहरित कहा जाता है, क्लोरोफिल कहा जाता है, इसका मुख्य घटक क्या होता है? मैग्नीशियम। क्या होता है? मैग्नीशियम। इसका मतलब मैं ये कह सकता हूँ कि हरित लवक में कौन सी धातु पाई जाती है, तो याद रखें मैग्नीशियम धातु पाई जाती है। कौन सी धातु पाई जाती है? मैग्नीशियम धातु। इसके अलावा माइटोकॉन्ड्रिया, हरित लवक और तीसरा आप यहाँ से नोट कर सकते हैं प्रोकैरियोट्स। प्रोकैरियोटिक जीव जो होते हैं, प्रोकैरियोटिक जीवों में किस प्रकार का राइबोसोम पाया जाता है? सत्तर एस प्रकार का। इसके अलावा हम बात करें अस्सी एस राइबोसोम की, तो अस्सी एस प्रकार का राइबोसोम जो है वो किस में पाया जाता है? यूकैरियोटिक कोशिकाओं में पाया जाता है। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन आपके सामने आपकी स्क्रीन पर, तारक काय कोशिका में उपस्थित होते हैं। तो देखिए तारक काय जो है वो याद रखें केवल जंतु कोशिका में ही पाए जाते हैं। किस में पाए जाते हैं? केवल जंतु कोशिका में ही पाए जाते हैं, पादप कोशिका में तारक काय नहीं पाए जाते। आप इस बात को यहाँ से नोट कर सकते हैं। किसमें पाए जाते हैं? जंतु कोशिका में ही पाए जाते हैं। केवल और केवल किसमें पाए जाते हैं? जंतु कोशिका में। और इसके कार्य की हम बात करें तो तारक काय का कार्य क्या होता है? ये कोशिका विभाजन में सहायक होते हैं। और कोशिका में कहाँ पे उपस्थित होते हैं? तो आपका आंसर होगा केंद्रक के पास। इस प्रकार से इस क्वेश्चन का राइट आंसर होता है ऑप्शन नंबर सी। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन आपके सामने आपकी स्क्रीन पर, कोशिका का शक्ति गृह किसे कहा जाता है? Power house of the cell किसे कहा जाता है? ऑप्शन आपको दिए गए हैं माइटोकॉन्ड्रिया, हरित लवक, राइबोसोम, गोल्जी काय। कोशिका का शक्ति गृह किसे कहा जाता है? माइटोकॉन्ड्रिया को कहा जाता है। और याद रखें, माइटोकॉन्ड्रिया की जो खोज है वो किसके द्वारा की जाती है? अल्टमैन के द्वारा। कुछ किताबों में अल्टमैन के द्वारा, कुछ किताबों में आपको कोलिकर देखने को मिलेगा, तो आप यहाँ से नोट कर सकते हैं अल्टमैन या फिर कोलिकर के द्वारा सबसे पहले माइटोकॉन्ड्रिया की खोज की जाती है। और सबसे पहले इसको क्या नाम दिया गया, तो ये भी आप यहाँ से नोट कर सकते हैं, बायोब्लास्ट। क्या कहा गया इसे? बायोब्लास्ट, बायोब्लास्ट। और ये बायोब्लास्ट नाम किसने दिया था? अल्टमैन ने दिया था। आगे हम बात करें हरित लवक की, तो हरित लवक को पादप कोशिका का रसोई घर कहा जाता है। पादप कोशिका का रसोई घर किसे कहते हैं? हरित लवक को। जबकि राइबोसोम जो कि सबसे छोटे कोशिकांग होते हैं, याद रखें कोशिकांग सबसे छोटे कोशिकांग किसे कहा जाता है? राइबोसोम को कहा जाता है। इसके अलावा ये, अ, कई कोशिकांग के अंदर पाया जाता है, जिसकी वजह से इसको कोशिकांग में कोशिकांग कहा जाता है। इसके अलावा इसे प्रोटीन की फैक्ट्री कहा जाता है, कोशिका की प्रोटीन की फैक्ट्री। इसके बारे में डिटेल से हम आगे डिस्कस करेंगे। कोशिका की प्रोटीन की फैक्ट्री किसे कहा जाता है? राइबोसोम को कहा जाता है। जबकि कोशिका के अणुओं का यातायात प्रबंधक किसे कहते हैं? गोल्जी काय को कहा जाता है। इस प्रकार से इस क्वेश्चन का राइट आंसर होता है ऑप्शन नंबर ए, माइटोकॉन्ड्रिया। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन आपके सामने आपकी स्क्रीन पर, निम्नलिखित में से जीवित कोशिका की खोज किसके द्वारा की जाती है? ऑप्शन आपको दिए गए हैं परकिंजे, डुजार्डिन, ल्यूवेनहॉक, रॉबर्ट हुक। तो दोस्तों जीवित कोशिका की खोज 1674 ईस्वी में कब की जाती है? 1674 में। और ये किसके द्वारा की गई? एंटोनी वॉन ल्यूवेनहॉक के द्वारा। जबकि परकिंजे की बात करें तो याद रखें जीव द्रव्य शब्द जो है वो सबसे पहले किसके द्वारा दिया जाता है? पुरकिंजे के द्वारा या परकिंजे के द्वारा। जबकि जीवद्रव्य की खोज जो है, जीवद्रव्य की खोज जो है वो किसने की थी? डुजार्डिन ने की थी। जीवद्रव्य की खोज किसने की थी? डुजार्डिन ने। और कोशिका की खोज किसने की थी? रॉबर्ट हुक ने। इस प्रकार से इस क्वेश्चन का राइट आंसर होता है ऑप्शन नंबर सी, ल्यूवेनहॉक। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन आपके सामने आपकी स्क्रीन पर, निम्नलिखित में से पादप जगत का जोकर किसे कहा जाता है? ऑप्शन आपको दिए गए हैं शुक्राणु, माइक्रोप्लाज्मा, तंत्रिका कोशिका और शुतुरमुर्ग का अंडा।
इस क्वेश्चन का राइट आंसर होता है ऑप्शन नंबर बी, माइक्रोप्लाज्मा को पादप जगत का जोकर कहा जाता है। बात करें हम शुक्राणु की, तो ये मानव शरीर की सबसे छोटी कोशिका होती है। इसके अलावा माइक्रोप्लाज्मा की हम बात करें तो इसे पादप जगत का जोकर कहते हैं और माइक्रोप्लाज्मा सबसे छोटी कोशिका होती है, जबकि तंत्रिका कोशिका जो है वो सबसे लंबी कोशिका होती है और शुतुरमुर्ग का अंडा सबसे बड़ी कोशिका होती है। इन सभी बातों को आप यहाँ से नोट कर सकते हैं। आइए चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन आपके सामने आपकी स्क्रीन पर, यूकैरियोटिक कोशिकाओं में ऊर्जा देने वाला अंग कौन सा है? ऑप्शन आपको दिए गए हैं माइटोकॉन्ड्रिया, गोल्जी काय, सेंट्रोसोम और अंतःपरद्रव्यी जालिका। दोस्तों ऊर्जा देने का जो काम है कोशिका के अंदर या ऊर्जा देने वाला जो अंग है वो कौन सा होता है? माइटोकॉन्ड्रिया। और किस कोशिका में पूछा गया आपको? यूकैरियोटिक कोशिकाओं में पूछा गया है, तो आपका आंसर होगा माइटोकॉन्ड्रिया, जिसको कोशिका का शक्ति ग्रह कहा जाता है। तो आज के लिए दोस्तों इतना ही, कल मिलते हैं कुछ और नए क्वेश्चंस के साथ। तब तक के लिए आप सभी साथियों का बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।